Arsh news की सारी खबरें आप तक।
सीलमपुर थाने की टीम ने ऑपरेशन अंकुश के तहत दो अलग अलग जगहों से एक ऑटो लिफ्टर के साथ एक रिसीवर को गिरफ्तार किया। तीन स्कूटी, एक मोटरसाइकिल, दो मोबाइल फोन बरामद किए। उत्तर पूर्वी जिला के एडिशनल डीसीपी अंकित सिंह ने शनिवार की दोपहर दो बज के तीस मिनट पर मीडिया को बताया कि शुक्रवार की शाम छह बजे के आसपास सीलमपुर थाने की टीम सीलमपुर के गुरुद्वारे के जीटी रोड पर गश्त कर रही थी। तभी धर्मपुरा की तरफ से एक व्यक्ति स्कूटी पर गलत दिशा में आ रहा था और पुलिस ने उसको रोकने का इशारा किया, मगर वह पुलिस को देख के घबरा गया और यू टर्न लेके भागने की कोशिश कर रहा था। जब पुलिस ने उसका पीछा किया तो कुछ दूरी पर जाकर वह व्यक्ति स्कूटी के साथ गिर गया, जिसके बाद पुलिस ने उसे पकड़ लिया। पकड़ने के बाद उससे पूछताछ की तो ठीक से जवाब नहीं दिया और स्कूटी के कागज मांगे तो वह भी नहीं दिए, जिसके बाद उसकी तलाशी ली तो दो मोबाइल फोन बरामद हुए। बाद में पता चला कि दोनों मोबाइल फोन चोरी के निकले और जिस स्कूटी पर आ रहा था वह भी चोरी की निकली, जिसके बाद आरोपी को गिरफ्तार किया। आरोपी ने अपना अपराध कबूल किया और कहा कि दो स्कूटी, एक मोटरसाइकिल उसने और भी चोरी की है, जो कि ब्रह्मपुरी क्षेत्र में छिपा रखी है। पुलिस ने वह भी बरामद कर ली। साथ में यह भी बताया कि, कि वह चोरी का सामान चाहे मोबाइल फोन हो या मोटरसाइकिल एक व्यक्ति को बेचता था, जिसका नाम जैनुल बताया। इसको भी गिरफ्तार कर लिया गया। पकड़े गए आरोपी की पहचान आमिर उर्फ कासिम के रूप में हुई, जो रहने वाला गली नंबर आठ चौहान बांगर का है। इसकी उम्र तेईस वर्ष है। जो रिसीवर है इसका नाम जैनुल अबेदिन पुत्र अब्दुल हमीद निवासी गली नंबर सोलह गौतमपुरी का। इसकी उम्र पचास वर्ष है। दोनों आरोपियों से पूछताछ की जा रही है।